KVS PRT 2023 के रिजल्ट की घोषणा के साथ ही साथ केंद्रीय विद्यालय संगठन हेडक्वार्टर के द्वारा KVS PRT के इंटरव्यू शेड्यूल को भी पब्लिक डोमेन में जारी कर दिया गया है, लेकिन अभी भी रिजल्ट पर काफ़ी संदेह अभ्यर्थियों को बना हुआ है। आज से दो दिन पहले एक डेडिकेटेड वीडियो के माध्यम से बिहार में हो रही बीपीएससी के माध्यम से पीआरटी के रिजल्ट में अलग अलग शिफ्ट में परीक्षा होने के बावजूद भी बिना नॉर्मलाइजेशन के स्कोर के आधार पर अभ्यर्थियों का मेरिट लिस्ट तैयार करने और KVS PRT के रिजल्ट में गलत तरीके से नॉर्मलाइजेशन को अपनाए जाने के बारे में मैंने आप सभी को सूचित किया था वीडियो के माध्यम से। अभ्यर्थियों के द्वारा इसके संबंध में केवीएस हेडक्वार्टर में जाकर के ज्ञापन दिया गया है और उन्होंने कुछ डिमांड रखी है कि आपने जो रिजल्ट दिया है उससे पहले जो रॉ स्कोर था वो पब्लिक डोमेन में आपने जारी नहीं किया है। जो आपने जो पहले आपने आंसर की जारी किया था उसमें जो आपने चैलेंज लिया था उस चैलेंज के संबंध में जो फाइनल आंसर किया वो भी आपने पब्लिक डोमेन में जारी नहीं किया है। साथ ही साथ ऐसे कैंडिडेट जो कि बीएड ही केवल हैं उनका भी नॉर्मलाइज्ड स्कोर उनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जब लॉगिन करता है कैंडिडेट तो वो शो कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि उस कैंडिडेट को भी नॉर्मलाइजेशन के प्रोसेस में कहीं ना कहीं इंक्लूड किया गया होगा। 12 सितंबर 2023 को केवीएस हेडक्वार्टर के द्वारा एक पब्लिक नोटिस निकाली जाती है कि 11 अगस्त 2023 के जजमेंट के बाद से बीएड अभ्यर्थी इस शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में आगे प्रोसीड नहीं करेंगे और साथ ही साथ ऐसे बीएड कैंडिडेट जिनके पास ऑलरेडी डीएलएड का सर्टिफिकेट है वो इस शिक्षक भर्ती में आगे प्रोसीड होने के लिए पूरी तरीके से पात्र हैं और उनको स्विच करने का मौका दिया गया था। केवीएस ने बाकायदा उनको एक हफ्ते का समय दिया था कि आप अपने बीएड सर्टिफिकेट को स्विच कर लीजिए डीएलएड सर्टिफिकेट में। इन सब के बाद से अगर केवल उन कैंडिडेट का जो स्विच किए हुए हैं, अगर उन कैंडिडेट का नॉर्मलाइज्ड स्कोर शो करता तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं, नहीं थी, लेकिन एक नॉर्मल कैंडिडेट जो कि केवल बीएड डिग्री उसके पास है उसका भी नॉर्मलाइज्ड स्कोर शो कर रहा है, इसका मतलब ये कहीं ना कहीं उस बीएड कैंडिडेट को भी इंक्लूड किया गया है नॉर्मलाइजेशन के पूरे प्रोसेस में। अब अगर उस बंदे को भी नॉर्मलाइजेशन के प्रोसेस में इंक्लूड किया गया है, इसका मतलब ये हुआ कि नॉर्मलाइजेशन का जब आप फार्मूला देखेंगे तो उसमें जिस पर्टिकुलर, अगर मान लीजिए कोई कैंडिडेट ए है और अगर वो पर्टिकुलर किसी शिफ्ट की परीक्षा में सम्मिलित होता है, मान लीजिए 10 शिफ्ट में परीक्षा हुई और उस शिफ्ट का एवरेज क्या था वो भी देखा जाएगा और ओवरऑल पूरा एवरेज यानी दसों शिफ्ट का पूरा एवरेज क्या है वो भी फॉर्मूले में यूज किया जाता है। इसका मतलब ध्यान से समझिएगा, देश में एनसीटी जो कि रेगुलेटरी बॉडी है उनके द्वारा जो मिनिमम एलिजिबिलिटी तय की गई है बीएड के लिए वो ग्रेजुएशन है और अधिकांश राज्यों में आप देखेंगे डीएलएड के लिए मिनिमम एलिजिबिलिटी जो होती है वो इंटरमीडिएट होती है। अब आप खुद सोचिए कि एक ग्रेजुएट बंदा है और एक इंटरमीडिएट का बंदा है और उसके बाद से उसने बीएड किया और इसने डीएलएड कोर्स किया, तो यानी कि आप एक ग्रेजुएट बंदे का एक इंटरमीडिएट बंदे से अगर आप कंप्लीट कराएंगे, ये तो नेचुरल सी चीज़ है कि वो कैंडिडेट ज़्यादा कैपेबल होगा और अच्छे मार्क्स लाने की संभावना उसमें ज़्यादा रहेगी जो कि बीएड किया हुआ है। क्यों? क्योंकि वो ग्रेजुएशन के बाद बीएड किया हुआ है। लेकिन डीएलएड अधिकांश राज्यों में आप देखेंगे तो वो इंटरमीडिएट के बाद होता है। यानी कि जो ओवरऑल एवरेज है जो कि नॉर्मलाइजेशन के प्रोसेस में अपनाया जाता है, वो ओवरऑल एवरेज अगर बीएड को शामिल करते हुए आप नॉर्मलाइजेशन के फॉर्मूले को अपनाते हैं तो जाहिर सी बात है ओवरऑल एवरेज बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि बीएड कैंडिडेट का स्कोर ज़्यादा हुआ होगा। ये तो नेचुरल सी चीज़ है। अब चूंकि बीएड का नॉर्मलाइज्ड स्कोर शो कर रहा है लॉगिन करने पर, इसका मतलब यह हुआ कि वो बीएड कैंडिडेट भी नॉर्मलाइजेशन के प्रोसेस में शामिल था, यानी उस बंदे का भी स्कोर शामिल किया गया है एवरेज स्कोर निकालने में। अब एवरेज स्कोर निकालने में जब उसको शामिल किया गया तो ओवरऑल जो एवरेज है सभी शिफ्टों को मिला करके वो जाहिर सी बात है ऊपर चली जाएगी और ऊपर जाएगी, इसका मतलब ये हुआ कि सभी अभ्यर्थियों पर इसका डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ेगा। अगर मान लीजिए टोटल छः लाख बच्चे हैं, उसमें से तीन लाख मान लीजिए कि बीएड के हैं और तीन लाख डीएलएड के हैं। अगर आप तीन लाख बीएड अभ्यर्थियों को शामिल करते हुए नॉर्मलाइजेशन के प्रोसेस को अपना रहे हैं तो ओवरऑल एवरेज तो ऊपर चला गया। अब ओवरऑल एवरेज जब ऊपर जा रहा है तो जाहिर सी बात है इसका नॉर्मलाइजेशन पर भी प्रभाव पड़ेगा। भले ही आप उस तीन लाख अभ्यर्थियों के बीएड के रिजल्ट को भले ही ना निकालिए, उनको सिस्टम से बाहर कर दीजिए या फिर उनको इस शिक्षक भर्ती प्रक्रिया से बाहर कर दीजिए, लेकिन चूंकि उनके एवरेज को आपने इस नॉर्मलाइजेशन के प्रोसेस में शामिल किया है तो उनको बाहर करने के बावजूद भी उनका इंपैक्ट इस डीएलएड अभ्यर्थी पर पड़ रहा है, जो तीन लाख कैंडिडेट है इनके ऊपर पड़ रहा है। क्यों पड़ रहा है? क्योंकि उनका ओवरऑल एवरेज इसमें शामिल किया गया किया गया होगा, तभी उनका नॉर्मलाइज्ड स्कोर उनके लॉगिन पर शो कर रहा है। इससे अभ्यर्थी प्रभावित होकर के केवीएस हेडक्वार्टर में ज्ञापन दिए हैं, साथ ही साथ उनकी कुछ डिमांड है और अगर ये डिमांड नहीं मांगी जाती है तो वो इस मामले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने जा रहे हैं, क्योंकि ये डायरेक्टली ग्यारह अगस्त के फैसले का वायलेशन है, सुप्रीम कोर्ट के आदेश का वायलेशन है। अब इस पूरी भर्ती प्रक्रिया पर क्या स्टे लग जाएगी, इसके रिगार्डिंग डिटेल में बात करेंगे, अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अभी जो आप अपने स्क्रीन पर ज्ञापन की कॉपी देख पा रहे होंगे, अभी जस्ट मैं अपने मेल को स्क्रॉल कर रहा था, लगभग बारह से पंद्रह मेल मुझे इसी ज्ञापन को लेकर के प्राप्त हुए हैं। ये ज्ञापन अभ्यर्थियों ने केवीएस हेडक्वार्टर में दिया है। केवीएस हेडक्वार्टर से यहाँ पर ये रिक्वेस्ट किया गया है, आप स्क्रीन पर देखिए, we humbly request you to consider suspending the ongoing recruitment process for the PRT exam until this matter is fully resolved. यानी कि जब तक ये मामला पूरी तरीके से निस्तारित नहीं हो जाता तब तक आप जो ऑनगोइंग प्रोसेस है, जैसे इंटरव्यू का प्रोसेस, उन सभी को सस्पेंड कर दीजिए। अब यहाँ पर केवीएस हेडक्वार्टर अपनी तरफ से कुछ स्पष्टीकरण देता है तब तो ठीक है। जैसे इसमें पूरा जो अभ्यर्थियों के द्वारा डिमांड किया गया है वो ये है कि पहले आपने जो आंसर की पर चैलेंज मांगा था, उसके बाद से आपने रिवाइज्ड आंसर की नहीं दिया। साथ ही साथ आपने केवल नॉर्मलाइज्ड स्कोर लॉगिन पर शो कर रहे हैं आपके द्वारा, वेबसाइट पर जो अभ्यर्थी का रॉ स्कोर है वो शो नहीं किया गया। तो इन्हीं सभी चीज़ों को लेकर के अभ्यर्थियों के द्वारा रिक्वेस्ट किया गया है केवीएस से कि ये सभी चीज़ों को आप पब्लिक डोमेन में लाइए। साथ ही साथ नॉर्मलाइजेशन का क्या फॉर्मूला आपने यूज किया है और आखिर बीएड कैंडिडेट का नॉर्मलाइजेशन स्कोर क्यों शो कर रहा है, ये तभी पॉसिबल होगा जब आपने बीएड को भी नॉर्मलाइजेशन के प्रोसेस में शामिल किया है। इसका मतलब ये हुआ कि 11 अगस्त का जजमेंट जो है उसका सीधे तौर पर वायलेशन है। भले ही आपने बीएड को बाहर कर दिया, लेकिन ओवरऑल एवरेज निकालने में आपने उसका यूज किया, जिसकी वजह से कट ऑफ जो है वो बहुत ज़्यादा हाई चला गया है। अब यहाँ पर क्या इस पूरी भर्ती प्रक्रिया पर रोक लग जाएगी? यहाँ पर आप ज्ञापन की कॉपी देख पा रहे होंगे, 23 अक्टूबर 2023 यानी आज ही की तिथि की है, और यहाँ पर केवीएस हेडक्वार्टर का आप रिसीविंग भी देख सकते हैं जो कि आज ही का है। अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या KVS PRT की जो ऑनगोइंग प्रोसेस है क्या उस पर रोक लग जाएगा? देखिए, केवीएस के द्वारा अगर कुछ पब्लिक डोमेन में इस प्रकार की सूचना दी जाती है और सारी चीज़ें पब्लिक डोमेन में क्लेरिफाई कर दी जाती है तब तो कोई दिक्कत नहीं है। अन्यथा की कंडीशन में अगर यहाँ से कोई केवीएस अपनी तरफ से स्टेप्स नहीं उठाता है तो अभ्यर्थी इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने जा रहे हैं। अब वहाँ से क्या होगा कि सुप्रीम कोर्ट का सीधे तौर पर अभ्यर्थी जो पूरी ड्राफ्टिंग कर रहे हैं वो यही है कि 11 अगस्त के जजमेंट का सीधे तौर पर ये वायलेशन है। अब पहली ही सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ये पूछ सकती है कि आप को जब क्लियर कट नोटिफिकेशन है और आपके एडवर्टीजमेंट में बातें मेंशन थी, आपने 12 सितंबर 2023 को जब पब्लिक नोटिस निकाल दिया कि हम बीएड को इंक्लूड नहीं करेंगे, फिर नॉर्मलाइजेशन के प्रोसेस के अंतर्गत उनका नॉर्मलाइज्ड स्कोर क्यों शो कर रहा है? यानी इसका मतलब ये हो गया कि कहीं ना कहीं आपने उनके स्कोर को भी ओवरऑल एवरेज निकालने में मदद ली है, तभी उनका भी नॉर्मलाइज्ड वाला स्कोर शो कर रहा है। अब यहाँ पर पहले ही सुनवाई में हो सकता है कि इस पूरी भर्ती प्रक्रिया पर स्टे लगाने के लिए honourable supreme court order pass कर दे। क्यों कर दे? क्योंकि यहाँ पर सीधे तौर पर यह है कि केवीएस हेडक्वार्टर को वहाँ पर सारी चीज़ें क्लियर करनी पड़ेंगी कि क्यों ये पूरा विवाद मच रहा है, आखिर आपने इस प्रकार की लिस्ट क्यों बनाई है, बीएड अभ्यर्थियों का नॉर्मलाइज्ड स्कोर क्यों शो कर रहा है। इन सबको लेकर के कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट से यहाँ पर स्पष्टीकरण मांगा, मांगा जा सकता है। भले ही डी डीएलएड कैंडिडेट जो ज्ञापन दे रहे हैं या फिर जो कुछ भी कर रहे हैं, केवीएस अगर अपनी जवाबदेही नहीं समझता है और उनको अगर इग्नोर कर देता है, लेकिन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट जब उनसे पूछेगी तो वो उसको इग्नोर नहीं कर पाएंगे। जाहिर सी बात है वहां पर वो जस्टिफिकेशन देना पड़ेगा, और अगर प्रॉपर जस्टिफिकेशन नहीं देते हैं, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट सेटिस्फाई नहीं होती है उनके आंसर से, जाहिर सी बात है पूरी भर्ती प्रक्रिया पर रोक लग सकती है जब तक ये पूरा मामला निस्तारित नहीं हो जाता है। तो बहुत बड़ा सवाल है और देखना होगा कि केवीएस हेडक्वार्टर इस पूरे मुद्दे को लेकर के किस प्रकार से आगे प्रोसीड हो रहा है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।